दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं पुछ काम में लगा हूं ठीक है अब क्या-क्या हो गया मैतिदाना हो गया चूना हो गया जाल चीनी हो गया अब एक चौधी ओशर यह और बहुत अच्छी ओशर है वो आप सभी के काम आएगी जिनको भी गुर्गे का प्रास है कमर दुखती है कंदे दुखते हैं बात की तक कि मनुष्य को शरीर हिलाना भी मुश्किल हो जाता है वो जिस इस्थती में लेका है उसी में लेका है थोड़ा भी कर्वट बदले बहीं कर्वट हो उंगलियां ऐसी हो जाते हैं हिलना भी संबग नहीं हो जाता है ऐसी कंदीशन जब हो जाए बात अंतिम इस्थती में होता है परिजात के पेड़ के पत्ते हैं चालीस साल पुरादी अर्थराइटिस रिमेटिद अर्थराइटिस औस्टियो अर्थराइटिस को भी ठीक कर देता है परिजात के पत्ते हैं परिजात का फूल आपने देता है सफेद फूल होता है और गंडी नारंगी होता है और प गुड़गे की तकी पुरानी हो, दस बरस पुरानी, 15 बरस पुरानी, 20 बरस पुरानी, 25 बरस पुरानी, 40 बरस पुरानी, ठीक ही नहीं होती, दौक्तर ने मना कर दिया, सम्नल मना कर दिया, कुछ नहीं हो सकता, उनके लिए ये है परिजाद, परिजाद के पत्ते तोड़िये पाँच्छे पत्ते तोड़े उसकी चट्नी बना के एक गिलास पानी बना लिए पानी को खूप उबालिए और इतना उबालिए कि पानी आधार रह जाए इतना उबालिए कि पानी आधार रह जाए एक गिलास पानी पाँच्छे परिजात के पत्ते पत्तों को बनाईए चट इतना उबालिये कि पानी आधा रख जाए अब इस पानी को रख दीजिए ठंडा हो जाए और जब इनकुल ठंडा हो जाए तब उसको पीना चान के पीए तो अच्छा है और बैसे पीएगे तो और भी अच्छा वो पत्ते अगर जहाएं फेट में तो बहुत ही अच्छा मुतलब इसका यह है कि रात को यह बलाईए परिजात के पत्ते तोड़के चट्टी बनाके पानी में उबालके रात को रख दीजिए रात बर रखें सुबह उपकर उस पानी को पीना मूद रोके साफ करके कुल्णा ततुम करें अगर आपने चार-पांच दिन भी पी लिय तो चालीस साल पुरा ने डाइविटीस जो हाथ पर भी नहीं हिलने देता वो हाथ पर हिलना शुरू करा जाए और कितना भाएंकर दर्द हो साथ दिन में तो दर्द बिल्कुल गाइब कराए बहुत अत्मुत है इसलिए मेरा सप्को एक विनंती है कि परिजात का जाड़ अपने घर में जरूर लगेंगे और परिजात का जाड़ जंबले में भी लग जाता है उसको बहुत जगह नहीं लगती चोटी सी जगह में भी हो जाता है यह परिजात का जाड़ बहुत ही अद्बुत है हर एक उस पेशेंट के लिए जिसको अर्थराइटिस है रिमेटिक अर्थराइटिस हो या उसकी अर्थराइटिस हो दोनों ही तरह के अर्थराइटिस में दोनों ही तरह के संदीवात में बहुत अद्बुत है और पुराने संदीवात में तो सबसे ज़्यादा है शुरूआत है तो एक दो दिनी लेगा बहुत जरम है शुरूआत है तो दो परिजाद को नाम है वो मरगी नाम है हार सिंगार हिंदी नाम है हार सिंगार समझतों वो भी नहीं समझतों तो मैं आपको शकल बगाता हूं सकी सफेध रंग का छोटा फूल महिंता है और नारंगी उसी दंटे फीर आठिटेंग्स अर अवादि वो एक ही बात है पारी जात उसको संश्क्रत में कहते हैं परीजाद मालूम है तो बहुत अच्छा इसलिए मेरी विंटी है कि घर्म थोड़ी भी जगह है तो एक परिजाद का जाल लगा के रखिए बहुत काम आएगा आपके नहीं तो आपके पड़ोसी क्योंकि करके सभी जहुन क्या अशुक्ति कि आजीवाद को इसा कोई ठीवार में जिसमें संदीवाद की और संदीवाद की कि सबसे च्छी अच्छी अच्यूक दवार आईवें में यही है परिजाद के पेढ़ कात्ता कुष्फ अगर आपको चिकन गुनिया हुआ है तो परिजाग की पत्य का रस कियेंगे तो तीन दिन में ठीक होगा एलोपयती दॉक्टर के पास जाएंगे तो छे महीने भी ठीक नहीं होने वाला है गारेंटी में देता हुआ हजारों रुपए खर्च करेंगे परसी का मोल की कितनी भी कोली खाएंगे कितने भी इंजेक्शन लगाएंगे 6-8 महीने आपका ठीकी होने वाला ने हुए और परिजाग के पत्य का रस तीम दिन में ही सिकन्पोनिया ठीक कर देता है पत्ते फूल नहीं पत्ते सिर्फ पत्ते फूल नहीं खा लेना कभी ज्यादा से ज्यादा पांच कि अच्छे पत्ते ही काफी है एक इन में बुले आदी वो बहुत अच्छा चलता है बहुत ही अच्छा चलता है उसकी और भी कई तक्लिफ हैं ये दूर कर देता है मूत्र से जितनी भी जुड़ी हुई शिकायते हैं बुड़े लूगों को वो परिजाप की पत्ते के रस्य ठीग हो जाती है बिल्कोई मूत्र खळा को ठीग शिकायते होथा लेकिन बूत्र की दूसरी तकलिफ है मूत्र में रुहावट आती हैं मूत्र करके मूत्र आता है मूत्र आते समय बहुत जिलन होती है ये सब भीमारיה ठीग कर देता है पार्देटि पत्व हम और पड़े में भूब अच्छाए है के पानी तो जिरूर पी लेगा इसलिए पत्के को पीस कर चेक्पी बना कर पानी में गरम करके लेंगे असर जल दिया दोस्तो सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइब कमेंट और शेयर करें और हां हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूले